जाइन टॉक्स के 87th सेशन के अंदर आप सभी का स्वागत है मैं हूँ नील और आज मेरे साथ राचकोट से जाइन धर्म की विदूशी भारती बेन मैता जुड़े हुए है भारती बेन आपका स्वागत है जाइन टॉक्स के अंदर आज बहुत ही रोचक विशे के उपर वो बात करने वाली है और बहुत ही उपयोगी विशे के उपर आठ आनंद मंत्रों यानि ऐसी आठ बाते हमें बताने वाले हैं जो कि हमारे सब के लिए बहुत ही यूसफुल होगी और आज का सेशन गुजराती में होने वाला है तो मैं सभी दर्शकों को कहना चाहूंगा कि भारती बेन जो हमारे साथ जुड़े हैं पर मदूर ऐसी गुजराती भाशा में आज हमें पूरा सेशन मिन्स बहुत सारा ज्यान देगे बहुत सारी उप्यों की बाते बताने वाले हैं आज का सेशन शुरू करें उससे पहले मैं सभी दर्शकों को भारती बेन का संग्षिप्त में परिचई देना चाहूंगा हमारे साथ जो भारती बेन जुड़े हुए है वो एक सिक्षी का गुजराती वक्ता लेकी का और संपादक है युनिवर्सिटी ओफ बरोडा से गोल्ड मैडल के साथ उन्होंने MBE की डिगरी हासिल की है साथी साथ MFIL किया है और शंगीत विशारत भी है हस्ताक्षरनू अक्षई पात्रा जिसके अंदर साथ से भी अधिक गरंथों के प्रकाश संपादक और क्योरेटर की रूप में वे कार्यान वित है परमपुज्य पन्यास जी बद्रंकर विजय जी मारा सहथ की डाइरी उनकी लेखन को उनर स्तापित करने और प्रकाश में लाने के लिए वह दिन रात मैनत कर रहे है बारती बैन एक डिजिटल पॉटल के माध्यम से करीबन 72,000 से भी अधिक छात्रों को सिक्षा प्रदान कर रही है उन्होंने अपने माता-पिता, सास ससुर और गुरुजी पन्यास भद्रंकर विजय जी मारा सहथ के उपर आत्मकता लिखी है जो बेहद प्रशंचनिय बनी है बारती बैन ने दो बार जैन पत्रकार संग मुंबई की और से बेस्ट बुक अफ दे यर अवार्ड प्राप्त किया है उनकी लेखनी प्रबुद्ध जीवन, अखंड आनत, नवनीत समर्पन, प्रतिष्टित प्रकाशनों में प्रकाशित होती रहती है तो ऐसे जैन धर्म के 87 टॉप में जुड़ी हुई है भारती बैन आपका स्वागत है जैन टॉप्स के इस मंच के ऊपर थैंक यू सो मुच नमस्ते नमस्ते महावीरस्वामी नयन पथगामी भवतुने ओम नमो वीतरागाय साक्षात सक्चित आनन्दमै वितरा परमात्माने नमस्कार थाओ जैन टॉप्सना सर्व गुणी जनोने मारा प्रणाम थोड़ा समय पुर्वे मने कोय कयो के पेला भाई गुजरी गया देट पर्सन पास्डवे मारू मन विचार करवा प्रेराई आग गुजरी जवू गुजर्वू एकले शुन तो मारी गुजराती लेजिकोनिया बुद्तिये तरतज उत्तराप्यो गुजरी जवू एकले पसार थभू वही जवू बीतभू तो अहीं थी मात्र पसार थाए एतो यात्री के प्रवासी कहवाई एन्नों अर्थे थोयू के प्रुथ्वी उपर आपनों कोईज कायमी ग्रहतों छे नहीं तो आपनों भडानुज घर थोयू तो एज़ रेंड आपने आ प्रुथ्वी ने कशुक्त आपको जुए तो जो हूं आत्म स्वरुप छूं तो सत चीत आनंद एमारू स्वरुप थलू अने जो हूं आठे पहोर आनंद मारूए शकूं तो आ प्रुथ्वी ने में तैक रेंड रुपे आप्यू गणी शकाए एम विचारी ने में में मारा जीवन ना आठ आनंद मंत्रों खड़िया आपने सव एमाथी आनंद पुर्व गुजरिये पसार खईये यात्रा करें मारा जीवन नो प्रथम अने परम आनंद मंत्र छे जी जी हां जी जी गुजराती में जी हिंदी में जी जीवन की हर एक पल का स्विकार यथे छसी तथा कुरू रोजे रोज जे मारी सामे आवे तेने मधूर आवकार जे ज्या ज्यारे छेवू जेतलू अने जेरी ते पण बने ते कर्मो दैनो शत प्रतिशत स्विकार मले ते गमे न विरोध न प्रतिकार धारियो थाईने तो हरी गुरूपा पड़ नहीं तो हरी इच्छा स्पुरूस्ट बद्ध निधत अने निकाचिक कर्मोना उदै तरप साक्षी भाव ग्याता द्रश्ता भाव अना कारणे सु थाई छे के to be in the present moment नी awareness आवी जाए छे अने आ जी ना आनंद मंत्र थी तो पच्छी to become, become so little or scale down against it अस्विकार छे ने इमा निराशा वाद तो नतीच पड़ जे थाई छे ते सारू के खाराब नहीं पड़ योग्यज थाई छे एवी श्रत्धा अमा थी पुरुशार्थी खसी जवानी तो बात बिल्कुल ज नती, to be एनी सत्तक ज्यागरूती अने हूं आत्मा छूं एनी awareness एज सौथी परम भगीरत पुरुशार्थ छे एम शास्त्रों मा पण कहयों छे लेट गो एन लेट गोड स्विकार मां चित प्रसन नतानी गयरेंटी शे सौथी उपर नू लेवल सिद्धत वो आपने जोगाणी है तो एमा तथे आपना आत्माना सौथी निचे ना लेवल निगोध मां आपने जुए तो कि सूछे अक्रियता शे अने अक्रियतानी प्र शर्णा अगति जी वन्वासन की थलोच्यारे भगवान राम नो त्यारे अयोध्याना लोकोए पड राम लक्ष्मन अने जानकीनी साथे तंसा नदीने पार करी पछी प्रभुवे नगर जनोने कहूं जो तमे बधा मने स्नेह करता हो तो हवे सव नर्नारियो नगरमा परत चौद वर्स पछी हूं तमोने फरी थी अवध माज मडिश अने एकलो वक्षत हे नर्समाज हे नारी समाज तमे पाछा फरी अने बधाने संभाड़ो चौद वर्स विदी गया एज तमसा नतीने तीरे प्रभु परत फर्या अने त्यारे जोयू तो एक इनारे एक समाज त राम, लक्ष्मन, जानकीने चोईने तेवो दोड़्या प्रभु में पुछियू अरे तमे लोको के माज अन्या बेठा छो उत्तर मड़ो अरे अमे अत्यारेज नती बेठा अमे चवद वर्स थी अन्या बेठा छिये अरे पड़ में तो कहेलो के तमे जो मने प्रेम करता हो तो मारी वात मानीने अयोध्या परत्फरो अने चवद वर्स थी मारी प्रतिक्षा करो। या महराज यह अमे सामढ़ेलो पड़ आपे खास संबधन करेलो के हे नर समाज पाछा जाओ, हे नारी समाज पाछा जाओ, पड़ अमे नथी नर के नथी नारी, अमें तो हे राम प्रभु आपनी ज आगना नू पालन कर्यू छे, केंके आपे आमने कोई आगना आती जिन होती। किन्नर समाज नी आ परम शर्णा गती जोईने प्रभु राम नी आखो बिंचाई गए। तेमने अयोध्या पॉची ने सव प्रथम किन्नर समाज नूज स्वागत अने सन्मान करावयो। आचे करिशे वचनम तव जी। मारा जीवन नो वीजो आनन्द मंत्र छे आपो गिव। दो मीनिंग ओफ लाइफ इस तु फाइंड अवर गिफ्ट बट पर्पज ओफ लाइफ इस तु गिव इट अवे। कारण के आपवामाज साच्यो आनन्द छुपाएलो छे। गोपित छे। ब्रम्हांड मां बद्धाने सीमा होई शके। परन्तु आपवानो आनन एतो असीम छे। भूमी, चल, वायू, अगनी, आकाश। अले आ चाउद राज लोगना सार्व जीवोने बनाववानी सामग्री आ पंच तत्वो छे। एतो सदाए फक्त आपेने आपेच्छे। एवू कोईने याच्छे। कि कोई वार आपणने पंच तत्व मां थे एकार तत्व आवी नेकिदू। कि भाई, अमें तो अनन्त युगो थी, कि तलाए वर्षो थी, तमनेज आपेच्छे। आज़े एककाम करो, तमें अमने जहलावो के प्रकाश आपो के ना, क्यारे ही पण नई। आपंच तत्वो तो सदा आपेच्छे। तो आपने सब जे मां थी सर जाया, एनो मुर्स्वभाव, ए आपनो मुर्स्वभाव कई रीते ना होई शक्ये। आक्षणें ज्याद आवे छे सुफी सन्थ बुल्ले शाह। सन 680 मां पंशाब ना गिलान्या गामे तेमनों हतो चर्मा। अध्यात्म ससने ही, इनायत शाह ने तेवो गुरु बनाववा इचता हता, तेथी तेवो नेमढवा तेवो लाहोर गया, जियां तेवो आमरव अन्मा विराजी ने तस्वी पढ़ता हता। बुल्ले शाह, आमरव रुक्षोनी परिसर जिवा पहुच्या के बद्धा वुरुक्षो मां थी टपो टप आप मेरे केरियो पढ़वा मांदी। ए जोईने इनायक शाहे पुछिऊं, अरे ओ नव जवां, आम तोड़ते हुए क्यों अंदर चले आते हो। बुल्ले शाह ने बोला, न तो मैं रुक्ष पर चड़ा हूँ, नहीं तो मैंने पत्थर से कोई आम मैंने गिराया है, वो तो अपने आप ही निचे सब गीर रही है। गुरु जानते थे नायक शाह कि जिसने जीवन भर निस्वार्थ भाव से दिया ही है, उनका अध्यात्मिक प्रभाव भी ऐसा ही होता है। इसलिए यह समझते हुए गुरु ने उन्होंने तुरंत ही शिश्यपत से स्थापित कर दिया। अरे प्रभु महावीर भी कहते हैं कि असंभी भागी नवी हुओ तस्स मुख्ष। जी पोताना माथी विझाने भाग अपतो न थी एनो मोक्षन न थी। भावनगर में यहां हमारे सवराष्ट में भावनगर थे। उनके वहां एक मई मिले थी तक्त सीजी बापू को। हम जब बैठे थे तो हमने देखा कि उनकी जो बाग बगिचे उड्यान वाडी था उसमें आमरव रुक्षो थे, कई सारे फल के पेड थे। तो हमने देखा कि छोटे-छोटे बच्चे छूटकर वहां आये और पथर मारकर सब फल नीचे गिराए और वह अपने कपड़ा में लपेटने लगे। तब भावनगर के वह तक्त सीजी बापू ने हमें बोला कि भारती बहन एक मिनिट है मैं अब भी आया। वहां एक बड़ा सा पोट पड़ा था उसमें से कई सारे इसे चिल्लर पैसे निकाले दौड के गए और वो सब बच्चों को खड़ा रखकर बोले कि अरे ये जो बुरुक्ष है ना उसको तो आप इरादा पूर्वक पत्थर मारते हो फिर भी वो अपना सब फल अगेरे द क्योंकि तक्तसी जी बापु को पता था कि सुख की मास्टर की है चक्रवत्ती चाबी है देना गिव आपो जो के हम नाज एक पुस्तक मा वाचती हती कि चानक्य एम लख्यू तुए मा कि कोई आपने एक अक्षर नोपण जो बोध आप्यों होई ने आपने कही करता हुए अने कोई एम के दू ना, ना कराए बस अटलोपण खाली ना एवो एक अक्षर नोपण जो बोध आप्यों होई तो प्रुत्वी उपर एवो कोई ज द्रव्या ना थी कि जे आपी ने ए रूण मां थी मुक्त थाई शकाए सन ओगनी सो थी ओगनी सो दस माने की यर नाइटीन हंड्रेड से 1910 तक जो हमारी शेठ आनजी कल्यान जी की पेधी है उनके सुकानी थे शेप्स्री लाजभाई कस्तुर भाई हमें पता है उनका नाम सुना है, उनके हमने कईने शायद दर्शन भी किये होंगे, उनकी माता जी माने गंगामा, सम्मेच सिखर जी तेर्थ परिशन की जो भूबी है, वो उस समय, आज से 110 साल पहले, वह दूनी कबरस्तान और कतल खाना की परिवर्दन होने वाली थी, तब ये गंगामा वहां गए थे, अने आ कार्य थतू अटकावे लूँ, तिर्थ रक्षिका थी वो, लेकिन छीव रक्षिका भी थी वो, उन्होंने एकदा समस्त परिवार जनों को सम्मी ले किया, और बूला, कि मैं जब देह त्याग करूं, तब मेरा निश्चेतन शरीर को दो घड़ी के अंदर, माने कि 48 मिनिट्स में ही अगनी दाह आसब दे लेना, और वो जो अगनी दाह के जो लकडिया है, वो भी मैंने पूंज कर, प्रमार्ज कर, अलग रख दिया है, जिससे क्या होगा, कि मेरे शरीर के निमित से, सम्मुर्छीन जीवों की उत्पत्ती नह ही होगी, लेकिन हाँ, जब मेरा शरीर निश्चेतन हो जाए, तब वो लखडियों को अब फीर से एक बार प्रमार्ज लेना, ये था उनका जीवों को जीवतदान, वो 300 पात्रा की जोड अपने घर में रखते थे, वो जो हम श्रमन भगवन को मुराते हैं, और वो जो कास् 100 पेर्ज वो अपने घर में रखते थे, और उन्होंने एक आदमी रखा था, मेनेजर के माफिक, जो हर रोज अम्रावाद में उस वक्त 147 जिना लए, उनके घर के परिसर थे, तो वो जो मेनेजर थे, उनको, उनकी क्या काम होता था? तीन, सवेरे, दुपेर को और शान को, बस सब उपाश्रह में जाकर हर एक श्रमन भगवन से हाथ जोड़कर विनती करना कि आप गंगामा के घर वहोरने के लिए पधार येगा, ये हमारा कर्तव्य भी है, अब क्या होता था? वो रहती तव थी साबरमतिक के नदी के किनारे और उनका नाम था गंगामा, तो दोनो नदियों की पवित्रता उनमें मिक्स थी, तो वो क्या करते थी? जब भी पूलविश्रमन भगवन उनके घर आते थे, तो हक से, पहले तो वो अगर देखते थे, कि उनकी हाथ में एक ही तरपनी है, या एक ही पात्रा है, तो वो सबसे पहले तो अपने घर के पात्रा उसको प्रेम से, और अधिकार से, हक से, मैं आपकी माता हूँ, ऐसा व पात्रा की जो जोडी होती है, वो भी देते थे, और फिर पात्रा छलकाई जाए, एतलू वहरावता पन हता, सवार थी सांज, एक सर्खो उचर्टो, आ साधू वया बच्चन उल्लास अने आनंद, अत्यंत अनुमोदनिया छे, एमा हतू फक्त आपो, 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 गेव, गेव, एंड गेव, and then you will receive. आजे, एक सदी पची पण, आवी वात सुनी, आवा अनुम्भवो सुनी, आवी अनुम्भूतियों मानी ने, आपना बत्त्री स्कोखे, दिवा प्रक्ती जाए छे, अरे, आपना आत्मामा पण एक साथे, सोसो सुरजनू अजवालू पथराई जाए छे, केंके दान, आप्वानी, आनन्द, पूरुन अक्षणों ए शास्त्रों मां कयोंचे, के जंगां तिर्थ छे, निस्वार्थ दान, हवे एक वार अमें, अमारा पिताजी, श्ति शशिकांपाय मेहता ने पुछे, के अमें चेरे कोई वार दान आपियने, तो पप अपाजी खबर नाथी पर दी कोई वार अमारो दंभ पोशाए, कोई वार अमारो अभिमान पोशाए, तो आ निस्वार्थ दान ची कें खबर पड़े, तो इमने बहुत सरस्वात करी, कि गुरु महराज, पन्यास भद्रंकर विजय ची कहता हता, कि तमें स्वार्थ वगर अनु कोई दान आपो ने, तेरे पाँच भूशाण प्रगट थाए, नंबर एक, आनन्दना अश्रु आरे, बीजु, मनमा बहुमान थाए, तरीजु, तनमारो मांच थाए, गुजबंस थाए, अपने घणी वार थायासे, कोई वार्थ दान आपता होये त्यारे, चोथु पाचर थी, वर्षो पची पण, एनी अव विरत अनु मोद ना चाले, अने ए दान प्रिय वच्चनों साथे अपायों होये, भाई, वापर जो, बहें, आप जरूर थी अनुखब रहे एम कर जो, अने फरी-फरी पधार जो, ज्यारे आवो दान बोई, एनी स्वार्थ दान चे एम समझवो, कितली सरस्वार, त्याग अने भोगनो लई, अरे इश्यावास्यमा पण, सुन्दर रिते प्रतिध्वनी थयो छे, के ते न त्यक ते न भुंजी था हा, त्यागी ने भोगवो, अरे विनो बाजीने पण, तीनी माटाए, पिलान से कहेलू ने, पिली पपयु मारी वाडीमा उगेलू छे, खाई जाओ, त्यारे एमनी माता है कहेलू, के विन्या, देवे ते देव, अने राखे ते राक्षस, जा, पिला आपना एलियाना बधाज घरोमा एक एक ठीर पपयानी आप्याओ, अने पच्छीज, तारो वारो आवे, त्यारे खाज आवो सुनी नेतो, हैया माथी, सार्व जीव प्रत्यानी मैत्री नुझेरनों फुटी निकले, अने एटलेज, मारा जीवन्नों, त्रीजो आनन मंत्र छे मैत्री, आँ आनन्द छे नेतो एवी कस्तूरी छे, छे आमतो आपणी अंदर अच्छे, परन्तु, तेने शोजवा आपणे पण कस्तूरी मुरूप जेवा बनीने बहारे व्यर्थ भ्रहमण कर이야 छे, कोई वस्तु मा, कोई व्यकती मा, के कोई परि स्थिती मा आज जे जैन शब्दा छे ने एमा उपर बे मात्रा छे एमा एक छे जीन भक्ती नी अने बिजी छे जीव मैत्री नी जे मोर नू पीछु मडे त्या मोर होयच एवी रिते जिया जीव मैत्री पाकी ने त्या जीन भक्ती प्रगतेच अरे मैत्री तो जैन धर्मनों सार छे ते पाज प्रकारे होई उपकार मैत्री अपकार मैत्री विपाक मैत्री वचन मैत्री तथा वितर आगीनी असंग मैत्री मैतरी ना महासागर एवा पुझ्य पन्यास जी माहराज कहे छे के हरण, गाई, बकरी के ससलाने कोण शिखववा जाई छे के तेमने फक्त शाकाहरीज रहेवानू छे कोई नाई, एवनी अन्तह प्रेरणा छे आ, अरे नक्षो लिधावगर निकर्थी नदीने पण, कोण शिखववा जाई छे के तेने सागरमा जयी नेज भडवानू छे, बस एतो वहे छे आपणा मानवो माँ पण प्रक्रुतिये एक अंतह प्रेरणा मुकी छे मैत्री में, प्रत्ये एक जीव परत्वे मैत्री भावनू जवहे राखो, पण आपणे एकला बीजी छिए, के धैट स्मोल इनर वोईस ने सामभळवा माटे आपणी पासे समय जला थी, अने एकले आपने अबूध रहा छिए, श्री दिपक भाई पारडोली जैन टोक्समा आपने तिया आवी गया छे, एमने एक बहु सरस्वात करी छे, के प्रभू प्रसन थाए, अने धरो के आपने एककज वर्दान मांगवानू कहे ने, तो एक श्रेष्ठ मित्र मांग छो, केंके श् आश्वत आनंद सुधी पोँचार छे, आने ए आनंद नो पर्याय होई छे, पोई पण जग्यानू अपने द्वार खुलवू होई, तो आइधर आपने पुष करी, अजवातो पुल करवू पड़तु होई छे, हम्या आनंद मां प्रवेश करवानू द्वार, तो फक्त अ आँख, कान, ना, स्पर्ष अने जीब, अपाचे इंद्रियाने अंदरनी तरफ खुले ने, एवी कोई बारीजी न थी आपए, अने साच्चों मार्ग तो अंदर रज खुले शे, एक वस्तु में बहु अजब ज्ञानी हम ना, मुझे अपंडित इंद्र चंद्रजी ने कहा बंबै से, कि अगर आप सिर्फ अपने आपके आत्मा के कल्यान के लिए ही अगर धर्म अराधना करते हो, तब वो धर्म फलीत नहीं होता है, लेकिन जब आप संकल्प करते हो, के मेरे यह धर्म के द्वारा, चौद राज लोग की समग्र प्रत्येक जीव, बोधी वीज पामो, सवनू अगनान तथा दुख तड़ो, सत जीव, सुख, शांती और कल्यान मार्ग पामे, आवा संकल्प साथे कराती धर्मनी आराधनाज फल्वती थाई छी, ओहो हो, खेली वार्थ थे गया तो, अनके जिन्शाशननों सारत छे, के जे तू तारा माते इच्छे, ते सर्व माते इच्छ, आ महित्री भाव छे, जेम, पिता, एक कुटुम्ब माते, अने सैने, एक देश माते जजु मेंने तिन धर्म करनारे, पाण, सर्व जीवोनी मुक्ती माते जजुम बुजोगे, कारण के परमपद्नी प्राक्ति एस सर्व जीवनों जन्म सिद्ध हक कच्छ, आ थै मैत्री नी पराकाश्ठा, मुझे याद आ रहे हैं मेरे मम्मी जी मेरे सांस, अनुपमाबे महता, उन्होंने मैत्री की इतनी पराकाश्ठा साधी थी, कि उन्होंने अपने जीवन के 72 यर्ज के अंतराल में कभी भी गरम पानी और थंडा पानी मिक्स नहीं किया था, वो बोलते थे कि गरम पानी तो पीने के लिए करना पड़ता है क्योंकि फिर वो अचीत हो सकता है, लेकिन अगर मैं इस नानार्थ खंडा या गरम पानी मिक्स करती हूं तो जीवन की कितनी विरार ना होती है, अरे उन्होंने दुनिया भर में धर्म के लिए जो भी यात्रा है कि वह अड़वाने पाई, माने कि वानह पहने बिना, माने कि कोई शूज, चपल, स्लिपर्स, कुछ पहन के बिना ही कि क्योंकि वो बोलती थी कि मेरे 65 किलो तो वेइथ है, अगर मेरा पाउं किसी भी छोटे जीन के उपर भी अगर आजाता है, तो मेरे पाउं में जो जगह होती है, खाली उसमें अगर आएगा, तो वो शायद मरने से बच जाएगा, तो मैं नहीं पहनना चाती हूँ, देखिए, शास्त्रों में वो बोली थी मुझे एक बार, कि ग्रुहश्थ थके मार लिये एक नियम है, जिस दिन हमने 108 बार पंच परमेश्ठी का स्मरण नहीं किया, माने कि 108 नमस्कार महामंतर का ज्याप नहीं किया, उनके दूसरे देन उपवास का आलोयना आता है, और उसके सामने जो सम्तामईश्रमन है, हमारे शाशन में, उनके लिए एक नियम है, कि सब के लिए मैतरी भाव रखे, और कुछ करे ना करे, लेकिन सब जीव के उपर मैं तरी भाव रखना है, तो यह सम्तामईश्रमनों को देख कर और सम्तामईश्रमनों को देख कर भी, मैंने मिरा जीवन का चौथा अनन्द मंत्र निश्चित किया है सम्ता योगसार ग्रंथ मा सम्ता योग को सार्वयोग के सार की तरह घटाया है आगवी विशेषता बक्षी है यहां योगसार में लिखा है कि आप भले ही कर्मयोग, ज्ञानयोग, भक्तियोग, मंत्रयोग, ध्यानयोग, तक्पयोग सबको महत्म्या है लेकिन अगर ये सब योग, अगर सम्तायोग के साथ मैत्री नहीं कर पाए तो आप समझ लेना कि आप सेंटर को भूल गए टेरीफेरल में ही आपकी यात्रा संपन न होई, सम्ता आनन्द आपे छे, कारण के ते आत्मशुद्धी नो सवथी टूको अने सरण मार्ग छे, मोक्ष मार्गे आगर जवाना भले अनेक पतर राया, परन्तु सम्ता एक एवो गाइड छे, एके वो भोम्यों छे, एने साथे राखवाथी आ भवसागर ने पार करवानी वैतरणी बहु आसान ठेजाए छे, मने याद आवे छे हमना उपगुप्त भिख्षू, एबना ग्नान अने रूपना प्रभावती अंजाईने नगर रमणी वासव दत्ताए, ए उपगुप्त ये तो कहे वड़ावियों, हुँ तो साधू छू, हाल तो नहीं, अब तो नहीं, लेकिन समय आने पद मैं आपको मिलने जरूर आउंगा, वासव दत्तानो तो अहम घवायों, हुँ आटली रूपर अमनी मने कोण ना पाड़े, एल ये तो लोको समक्ष, आ अभिक्षू उपगुप्त जी ने बदनाम करवा मां कहीं बाकी न राख्यों, फर उपगुप्त तो संक्ता पुर्वत, मौन पुर्वत, बदू सांभडी रया, ए पची मात्र साथ महिना पची उपगुप्त ने एक वार सांभडवा मढ़ियों, के वासव दत्ताने तो ए नगर नी बहार पण धकेली दिदी छे, कारण के एने अत्यांत चेपी एवा रक्तपित ना रोग नो भोग बनी छे। उपगुप्ते विचार्यों, हवे ज साच्चो समय छे, तेनीनी समी पेजवानों, ए गया नगर नी बहार, त्यां तेनीने दर्द थी, एकल ता थी, अने दिकार थी, अने भूख थी, रिवा थी जोए, एने कहुं उपदेश आप्यों, अरे वासर दत्ता जी, पढ़ताने बचावू छे, तेथी हवे सामेचालीने आपने मलवा आव्यों छे, संसार नु स्वरू, तो सर्वक्षणिकम, सर्व अनित्यम छे, संध्याना रंग समान विनाशी, ख्षान भंगूर एवु तारू रूप भले ने गव्यों, परन्तु, तु कोण छो, याद कर, तारू स स्वरूप सुचे, तु तो अविनाशी एवो एक आत्मा छो, आत्म साधना करने के लिए अप्रत्येक अक्षन संधा के संग बितारा दे, तो यह माना उभाव तुम्हार नहीं जाओगे, वासवड़ता, जे भर सुख मां हती, ए त्यारे आतत्व नोती समझी, ए रप्त प संसार माथी मन उठी गयों, कोई बोलावे नई, गतर माथी दाना शोधी ने खावा पड़े, छत्ता पण संताने कारणे एना मन मा, एना आत्मा मा प्रशान्ती रहे। आत्मा राकता शिखे, आ संता राक्यारे रहे। तो इनों बो सरस जवाब मणे शे, कि जे मा जे मा आत्मा न थी, ते दरेक चीज उपर उदास इन भाव राक्ये, त्यारे संता रहे। एम विचारिये, क्या खुँ जगत निर्दोश छे, सुक अने दुख आपनार तो मारो पोतानों आत्मा जी छे। सुक मारा आत्मा एज बांधेला पुर्वना शुब कर्मो छे, अने दुख मारा ज आत्मा एज सेवेला दो शोन्या सेवन्ने निपजी छे। तो आ जगत तो साव निर्दोश ठोय। पण पुणियां अने पापना अन्नाटक ना जो न्यायादिश बन्सुने अपड़े घणिवायें करेचियां वाय मी, मारी साथे आकेल थाए, अरे तो संसार मा दंडा शो। पण आ नाटक ना प्रेक्षक बन्सुने तो संता थिये कर्मने निर्चरा करीशुन। न्याय अपनार बेज छे एक कर्म सत्ता अने बिजी धर्म सत्ता। तो एक बन्ने नो खेल जोता अपड़े खाली जोना राबन्ने अने बाकी खसी जरिये। अपना आयूनी समया वधी पूरी थता रवाना थायेने। एक पहला अनुकुर्ता होई के प्रतिकुर्ता होई। बस संताना घरमा चोवी से कलना रहिए। वो आपनने पुछे क्या रहो छो। तो आपड़े एमाटूंगा के पागला के सांतागरुस के केवानी बदले के राज़कोट एम केवानी बदले आपड़े एम काईशम के उस संताना घरमा रहो छो। जो आम हशे ने तो आत्मकल्यान समी बेज छे। सम्ता हाशे ने तो आपनामा सम्कीत नई होई ने तो यहाम शें अपने घणिवार विछार आवे मारु आत्मा सम्कीत दी तो हशें değer सम्कीत पामी गयों हशे तो नई त्यारे गुरु माराज्य आपने इहेंक है क्यों आ प्रश्न थायों ने तुम्हान जोकेत संकीती छो, पण शास्त्रे इमपण करेछी कि संक्ता हाशे ने, तो संकीत नहीं नहीं तो पण आशे, आवेलू हशे तो टक्षे, नीर्मड थशे, नीरती चार थशे, अने बस आवी संक्ता आवीशाईने पछी जन में स्थैर्य, स्थीरता, एटले ज मारा जीवननों, पाच्मों आनंद मंत्र छे, स्थीरता, उभा रई जयूं ते, गयाना बोधी व्रुक्षनी चे, परम शान्ती प्राप्त थए भगवान बुद्ध विचरता हता, एमा एक घोर जंगल माथी पसार खवानू आव्यू, केचियां अंगुली माल डाकू, लोकोने मारी नाखीने, चमण, हाथनी, आंगडियो, कापीने, एनी माला बनावीने, कंठमा धारण करतो, अने एटलेज तो, लोकोये तेनू नाम पाडेलू अंगुली माल, हवे, लोको तो एनू नाम सूनी नेज भई थी थर-थरता, पड़ गुद्ध तो, आ जंगल माथी चाल् शांत अने अभई पाणे, गया मर्धिय अभण आपियो, अने त्याँज एक दूर थी, कंपावी देदेवी भूम संब्राई, अरे ओश्रमान, उभो रहेचा, पन जाने काई सांबडियो उज नाम होई, एम भंते तो, अडग पने चाल्ताज रया, अगुली माले वड़ी राड़ पाड़ी, अरे ओं बुद्धा, उभो केंब्रे तो नथी, बुद्धे चाल्ता चाल्ताज, पड़ कोमण भावे कनू, हूँ तो उभो जो छो, उभा रहेवानी तो तारे ज़रोर छे, अरे, हूँ नथी उभो, ना, चनस अने मानस नी पाचर, दिवस रात तु घ हणू दोड़ियो, पड़ हवे बस कर, हवे उभो रहेजा, पड़ तमे क्या उभाचो, आ तमे ते चाल्ता चाल्ता तो मारी साथे वाद करो, छो, ने, अंगुली माल, एतो मारू शरीर जाले छे, पड़ मन तदन शान्त छे, अने आत्मा मा पड़ कोई विकल्पो उठता जारतू अहीं उभोईल तो देखाये छे, तरी वाद साचे छे, आ जंगल मा मध्यवन मा तू उभोज छे परंतु, तारू मन दोड़ा दोड करे छे, हवे त्रुष्णा अने क्रोध मा थी मुक्ती मेडव, शुद्ध बुद्ध स्वरुप मा स्थिती कर, उभो रैज्या, प्रशान्त बनेश, जे जीवननू साथ ठक्याशे, तू जो आव रुख्षो पर्थी पांगडा तोड़ी तो शक्ये छे, प्रशू फरी पांचाहे ने जोड़ी शक्ये छे? ना, जो जोड़ी ना शक्ये, तो तोड़वानू हक अपनने कोण आपे छे? शान्त था, जो शक्ती शारिये तो जोड़वानू काम कराए, अने तु तो शक्ती शारिये छो, तारा उप्योग ने आत्मा साथे चोड़, अने शान्त था, अंगुली माल नो आत्मा जागी उठ्यो, ते थोब्यों, तो साची दिशा मड़ी, जेवी चंड कउशिक ने बस एतले ज, हूँ पण, रोज जे, थोड़ी वार थोबू छू मारी अंदर, अने विचारू छू, कि जे मारा माटे श्रेर नथी, एने मैं छूड़ी तो दिधू छे ने, अही थी, हूँ जे साथे लई जय शक्ती शक्ती पण गाए लव छू, एने ज तरब, मारू ध्ये अरे प्रभू नामनी केतली पुंजी रड़ी में आजे, अने नर्सी मैंतानी पंक्ती पण गाए लव छू, के हे प्रभू, तमने जे होए वल्लब, एटले के प्रिय, अने वडी जे होए दुर्लब, एवू आपों प्रभू जे, अस्थीर्ता, एटले स्थगीतता नहीं ह स्थीर्ता, एटले तु तल्ली नता, लैली नता, एकाग्रता, पड़ के ली? अठ्याविसज वर्ष्नी लगू वय, दे हांत पामनार, पंडिक टोडर मल जुदी, फक्त साम्ड़ीनेज कंठस सथे गयलू, एमने तत्वार्थ सुत्रा, अने ते पड़ मात्र आठ वर्ष् उम्मरे, छो महिना माज से धान्त कवमुदी जेवा, कथीन व्याकरणों अभ्यास करया पछी, गुम्मत सार, लब्धी सार, त्रिलोक सार, आत्मानु शाशनम, आदिक टिकाओ, अने मोक्षमार्ग प्रकाशक नमे ग्रंथो पड़ रच्चे आये, अने समय सार, नियम सार, अने 85 काईनों जारे ते वो अभ्यास करता हता, त्यारे, लाग लगाट 6 माइना सुदी, इननी माता है, इनने अलूनों भोजन जमारे, एकले के बिना नमक का आहार, लेकिन उनको पता तक नहीं चला था, कि मैं जो भी भोजन ले रहा हूं, उसमें निमक ही नहीं है, आहा, कैसी होगी वो ताली नता, एकाग्रता, पड़ ए आविहशे, एमने स्थीर थाये नहीं, आत्मामा उभाराया पचीच, सम्रुद्धीमा छके नहीं, आपतीमा दगे नहीं, प्राप्तीमा हर खाई नहीं, हानी मा घबराया वीना, जी स्थीर तानी भूनी का प्राप्त करी शके एने मोक्षब्राक्ती दूर न थी। जो आपनेम विच्छारियने के जे प्राक्त छे ए पर्याप्त छे। मारा पूणिया प्रमाणे बद्दु बराबर छे। तो शुन था एक हबर छे। आपने पात्रत आखीले। अपड़ी पाक्रता खिले तो शूथा एक खबर छे कि कुद्रतना घंडार मां इटली बधीतो वस्तुओ पड़ी छे कि स्वायां शोधी रहें छे कि मारे कोनी पासे जवों बस एक पाक्रता शूथे छे जन्म मरणना चक्रावा मती छूटवा माते एक नानो सोल्यूशन छे एक नानो उकेल छे शूँ तो रोज छे स्थीर थाईने सवारे वपोरे अने सांजे शीवमस्तु सार्व जगत हो एनी भावना पुर्वा पन स्थीर थाईने अंदर बार नमस्कार महामंत्र गणवा एमाची शूँ थाई छे कि सद्गतीनी परंपरा चालू रहे छे अने प्रांते मोक्षम रहे छे कितली नानिवार परंटू अंदर स्थीर थावानू अने कंटीनिवसली आपना छिल्ला दिवस्थी दर रोज त्रण समय सवारे छवागे वपोरे बार आगे अने सांजे छवागे आ त्रण समय नो नियम राखी ने जो स्थीर ता पुर्वक बार नवकार मंत्र गणिये तो मोक्षन दूर न थी नेपाडनी गुफामा जे तिलोपा नामना एक बुद्धत्व पामेला सन्त हता एमने पण कहुँँछे के स्थीर थाओ अने ए पछी शू ठाई छे कि तमने विचारो ने जे तमारा मनमा जे विचारो आवे छे एने तमने एक एवी शक्ती पेदा थाई छे के एने तमने पछी मात्र जोया कर्षो ए विचारो ना गणाता द्रश्टा बच्छो एमा भडशो नहीं इतले शू ठसे के धीमे धीमे ए सर्व विचारो आपको आपी दाईले छे आपणा घरे कोई मेमा ना आवे और आपणे इने बोह रिस्पोंस ना आपी एक शू कर जह तारे एवी जरीते आ विचारो साथे करवानु छे पड़ हाँ विचारो साथे लडवानू नथी हाँ विरोध पण नथी करवानू बस स्थीर रैने इमने चुवा ना छे आपण आद लाव्या बदर अने तेखीज मारा जीवननों छट्ठो आनन मंत्रचे आ प्रमानू एको समयम्मा पमाय ए प्रभु वीरे आपेल आजीवन मंत्र गणधर गवतमने। जीवननी एक शन्नों पण प्रमात करवो नहीं एकके पढ़ वेड़फी नहीं गोया एम करता तेओ अमारा पिताजी पणमने कैता के रोज सवारे प्रभु वद्धाज जीवोने चोवीस रोकडी सोना महोरो भेट मा आपेशन। आज चोवीसोना महोरो एटले चोवीस कलना हवे एन्ये वाववी के वापर वी के वेड़फ वी ए आपना सवनाज हात्मा छे पोदपोताना हात्मा छे तो आमा प्रमाद कर्या वगर अपने विचारिये के कुईने प्रेम देवामा कुईने वस्तु देवामा बद्धानु ही चिन्तन कर्वामा एक शोणों ने वापर सु तो ओटमेटिकली एक शोण ववाई चेछु एन्ये वेड़फ शुन नहीं जेन गुरु इक्यू ना दर्शने त्राण वर्ष पछी तेनों शिश्य आव्यो बहारे वर्षान वरस्तो हटो एथी एना आश्रमना द्वार्मी बहारच छत्री अने पग रखा मुखी ने अंदर आव्यो अने कम्यू प्रणां गुरुजी तमारी आपेली स्थीर तानी अप्रमादनी साधनार पूर्णा करीने मुँ एक हज्जार दिवसे परत्फर्यो शुम गुरुवे कहिं अरे वाला सिश्य पधारो पधारो पड़ मने ए कहे के ते तारी छत्री नी कई तरफ तारा पग्रखा मुख्या छे शिश्य ने नवाई लागी आ वड़ी कई जातनो प्रश्णा एकले तेने चवाब आप्यो एतो मने गुरुजी बराबल याद नती आवजु गुरुए ससनेह कनो तुम जो तारी प्रत्ये कपढ़ तो हजु प्रमाद छे पाछो वळबाहला सिश्य हजु प्रमाद तजी ने अभ्यासकर विजा एक वर्ष पच्छी आवचे ओहो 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 औहना आपने तो मात्रा प्रमाद थीज भरेला छिए एक बउसरस कल्पन एकले की कल्पना वाँची हम ना प्रभु जी आरे घडियारी बनीने घडियारने पेंडुलम लगावा सव पेल्दीवार आव्या त्यारे एक पेंडुलमे प्रात्ना करिये लोगो बनने मित्र हता करांके समय पण शाश्वत छे प्रभु पण सिद्धशिलावा साश्वत छे तो बनने मित्रों थाया तो इटले किछी पेंडुलम छे ने किदू अरे बित्र प्रभू, मन्य आमज रेवादोने उपकार करोने, जो तम्या लोलक लगाशो, ए पचितो शूँ ठसे, मारे दिवस अने रात, अविश्राम पड़े, सर्तर, टिक, टिक कर्या करो पड़से, एक मिनिट मां साइट फकत, अने एवाज करम मां दिवस, महिनो, वर्ष, सदी अने अंतहीन काड परियांत। त्यारे सर्जन हारे कईू, अरे मित्र, भविश्य न तो विचाराज ना कर। तारे तो एक पड़ मां मात्र एककाज वकत टिक करवानी छे। प्रमाद सेव्याव अगर मात्र तारे एक पड़ मांज जीववानू छे। आव विरत अनन्त वहेल मां जीवनने प्राप्ति आपणने पण प्रत्येक पड़ मां जेछे। अने ए प्रत्येक पड़ आनन्त थी मढ़ी दिदी हो एतो शूँ ठाय। तो तो मात्र जीविये नहीं उज्यविये। आ जीवन जी एक सेलिब्रेशन बनी जाए। दबेस्ट वे तो बी हैपी इस तु मेग अधर्सो पन प्रेम पुर्वक। अने एकले जीवननो सात्मो आनन्त वंत्र छे प्रेम। प्रेम। एक जीवना रदै नो बीजा जीवना रदै मां प्रवेश ठ प्रेम एकले आमें टारी माटे करी वे नहीं पर नेकी करो और कुए में डाल एवी व्रुत्ती प्रेम एकले पॉजिटिविटी एक प्रेम नी रिटान गिर्व छे प्रेम अंदर थी निप्छेलों होए। ते कोई एलेक जाने कैवा थी रेडी में ना मढ़े। एनो प्रो और जब प्रेम हो जाता है तब और कुछ नहीं चाहते हैं हां। आ विश्वमा व्यवस्तित रिते चालता आ तंत्रमा ओ सरस्वात साम्डियां के राग ने द्वेश आपने करने ने तो ये बाधक बने शे। पर प्रेम आ विश्वने चलावाना तंत्रमा प्रहायक बने शे। जीववा माटे अन्न करता पण आनंदनी वधू जरूर छे। आनंद ए जेम अंतह करणनो धर्मा छे ने एम प्रेम पण आपना अंतह करणनो धर्मा छे। रमाल महर्शुने कोई पूछ्यों। अमारे बिज्जा साथे कीड़े विदे वर्ताव करो। शुँ जवाब मणयो हशे। पोलाइतली प्रेम थी एम ना। एमने कर्यों धिरार नो अदर्ज। कुई अन्या बिज्जा छे ज नहीं। आपना आत्मा जिवोज आत्मा सवनो छे आ प्रेम नो एकत्व छे। मारा हस्मन दिपक अनेहु। अमे प्रथम वार मडेला प्रायहत चालीस वर्स अने अग्यार महिना पेलला। त्रण में 19292 हतो। मी इमने त्यारे पेललीवार मडेला। एटले पुछे लू कि तमने केवा जीवन साथी नी अपेक्षा छे। जवाब मां पहला है तो एमने को हुआ। आमे बनने 21 वर्स ना हता। जू बोले। एटले अने को यूगे थोड़ू। पड़ त्याज एने अगल वाद चलावी अने कहनू। मारी जीवन साथी मने एवी चुईये जे मारो प्रेम चीरवी शक्ये। आहाहा। अने पछे सिद्धो प्रश्न पुछी लिदो। अने कोण ना पाड़ी शक्ये। एक साव अजाणयों पग्रव प्रेमने कारणेज तरत पोती को बनी गयेलो। प्रेम जब अनन्त हो गया, रोम रोम मेरा संत हो गया। ए प्रेमना ताप माज अमे धीमा तापे सिज्वा दिदाचे अमारा सहजीवनना चार दसका अने हवे पछी पणचे सत्चित आनंदनाज अभरखा। अपनेचे ने कोईने हूफ आपले ने, त्यारे आपनने तो आखे आखो सूरज मढ़तों होडशे। प्रेम फक्त अनुखवाए, व्यक्त न थाए, एनी लेवड देवड ना होए, ए फक्त होए, ए समयथी सिनित नती, और ए आपने स्वयम छीए। कोलंबसे, जेविरीते अमेरिका खंड सोध्योंने, एम आपने सववे पन, पोद पोताना आनंद खंड शोधी लेवाना होए छे। जणान अल्प छे, प्रेम विशार छे, औने आत्मा नंदमा रहेवू, ए साचो धर्म छे। एस विकार्या पछी कोई अच्चानक आपनने मली जाए। अन्ने पछी पूछे, कि केम छो। तो आपने पण धुरू भट्तनी पेली पंक्ती कही शक्ये। कि फाटेला खिस्सानी आड मा मूखी छे, अमी छलकाती मलकाती मोज। आपने तो रोज रोज दर्याशी मोज छे, अन्य उपपर्ती कुद्रतनी रेल छे, कारण के मने प्रेल छे। अन्य पछी तो, क्या दूर हशे एप पूर्णता, जेनो सेटू छे प्रेम भाव, जे मृत्यू पछी पण संगा थापे छे। एटले ज, वान प्रस्थना वधामने मारो आठमो आनन मंत्र छे, मृत्यू नी भाव यात्रा। जे घटना सो टका निश्चेट छे, एमाथी रोज जे एक वार सजाग ताथी जागरुती पुर्वक पसार थवू, अने एने माटे तैयार रहवानों आनन छे आमारों। जी आरे खरेखर अंतिंग शने इने मडवानों थाई ने, त्यारे अपरिशित्ता न लागे। स्थूड माथी सुक्ष्ममा जवानी आखटना के क्लीप आवन थाशे, एमारों रोज विचारू। मारा जीवननी बैकपेक माथी मुँ मारों पाचलों समय काड़ू, अने विचारू। कि बिचातों बत्था विदाय थाई छे, पड़ हुतों अमरज रहवानी छू, एवा भाव मा मैं मारा जीवनना छ दायका 2263 वर्स्तों विदावी देदा। पण मारी लास्ट मोमेंट साथे हवे च्यारे रुज्जे शेकेंज करू छुने, त्यारे अनेक महान आत्मावनी अंतीम क्षणों ताद्रश्य थैजाय छे मारी सामे, कि जेवय कहलू छे, मृत्यों थी नहीं, जन्म थी डरों। एम उपदेश्ता कया महान आत्मावे अंतीम समये शू कर्यू एहुं रोज विचारोश्यू। एमादी थोड़ी शणों अईया हुं उगाडवा मांगेश। श्री आत्मारांजी महराजे अंतमा तरणवार अरहम, अरहम, अरहम मंत्रणों सु दिर्ग उच्चार करीने कहेलू, अब हम चलते हैं, सबको खामाते हैं, अने पछी देह छोड़यों हचता हसता। तुझे आचार्य श्री प्रेम सुरी दाड़ा, अंतिम समय वीर वीर नो उच्चारण करता करता कार धर्म पाम्या। आचार्य स्री रामचंद्र सुली स्वर्जी महराज, अरि हन्त शब्दना नाद साथे अत्मस्थ थाया। पन्यास्री पद्रंकर विजेजी महराज, चौदसनी सांजुन्यों प्रतिक्रमण पूरू करी, समस्त चतुर्वित संगने मिच्छामी दुकणं कही खमावी ने बोल्या हवे पूरू थाय छे। अने सम्ता पुर्वक देह थी दिगन्त थाया। शास्त्रमा आवे छे आचार्य अरणी कुत्रणी बात, तेवो नदी पार करी रहा हता। कोई कारण सर नाविक तिमने नाव मांती बहार फेकवा तयार थायो। त्यारे आचार्य ये कहू। आप मने जोर थी नदीमा फेक्ष्णों ने। तो अपकाईना जीवों ने जो पानी में जो जीव होते हैं अपकाई के जीवों ए अपकाईना जीवों ने घणों बदों आ घार पहुंच से उभा रहो। हुझ मारी मेले भीमे थी आ नदीमा सरकी जाव चुपाई अने पिला बे सेकंड त्या नावनी पाले बेसीने मनमा स्थीर थाईने समस्त जीव राशी साथे एक शमापना करीने आ मैत्री भाव प्रेम भाव संता भाव साथे ए भाव मां एकाग्र बनीने अने धीमे थी नदीमा सरक्या हजू नदीमा इनों समस्त देह पहुँचे एननी पहला तो इनने केवड नान थयू अने त्यांकी जिद्धा मुक्षे गारा पुझ्य स्री सुकोशल मुनी एनी तो वात वाँची ना अपन नेंथाय ओह हो हो जंगल मा तेहो घणा वखती तप करता हता एक वार त्यां वाघण आड़ी इनी साथे इनना बे नाना नाना कब जता बच्चा हता अने इनी त्राड सामड़ी ने सुकोशल मुनी ए आखो खुली अने जोयू तो एटला भुखे टलवलता बे बच्चा साथे एक वाघण एनी उपर तरा मारवा तयार त्यारे एनी आ वाघण उपर क्षमा भाव लावी ने विचारू क्या तप करी करीने मारू हाड मास उगली गलुछे मारू शरीर खावा थी हे वाघण तारू पेट भराय तो सारू केचे ने कार्मेती तारा बे बच्चाने दूद पिबडारी शके अटलू विचारू त्याज वा अमिय राशी है पण एनी पर तराप मारी अने तेनो भाव पार थाई गयो। दूर लग ए दर्वेश केचे ना काड पण साच्वे पगला। आवी केटली ए अंतिम प्षणों नी सोना महरों आपणी समक्स जगारा मारे छे। पण आपणे तो आपणी पोतानी एकज अंति इंक्षण महर्ने माणवानी आपवानी छे। च्यारे काडनी बेडी तोडवानी घटना उभी थाशे। तेथीज हुँ रोज करूछु मारा मृत्यूनी भाव यात्रा अने एमाथी निपच्तो आनन अक्षून छे। स्मशानन मा बढ़ेवी चित्ताना बेग धगला सामे एक बिखारी टगर टगर जोतो उभो हतो। स्मशानना रखे वाले पुछू सू जुवे छे भाव आतो राखना बेडगला छे। जवाब मढ़ेओ। आच्चित्तामा एक अमीर ना शबनी राख छे। जेने जीवन पर काजूने बदा मज खादा छे। अने विजी मारा द तो अत्यारे राखनी बेडगली तो एक सर्खी जचे। तो आखी जिन्दगी आ मानावोने कई बात नो गर्व होचे शोधू छू। मुरुत्तियों वक्ते हाथ माथी बद्धू छुपी जाशे। अरे एक श्वास पन आपने साथे कोई लईजवा देतू नथी। जियारे सर्व जिवों मा पोतानो आत्मा अने पोताना आत्मा मा सर्व जिवों देखाई। त्यारे आपने सिद्धत लेगा छे ए माने शकाई। कारणके ए पछी पंच परमेश्ठी मा आपने अने आपनामा पंच परमेश्ठी लेखाई छे। काणके ज्यारे आपने अन्य जीवने प्रहिंदी सहाय कर लेछिये, एकलो समय आपने पण साधु छैये, कैमके सहाय करेते साधु। जितलो समय सम्तावंद आचार पाडिये छेये, एकलो समय आपनामा पण आचार यत्कोना दर्शन भायेछे। शुरूतनों आश्राईलैने आपने स्थीर्ता पुर्वक जेतलों वकत भणिये भणाविये एतलों समय आपने पड़ उपा ध्याय छिये, जेतलों समय अप्रमार पुर्वक फक्त मोक्षनु दियाई जीवन राखीये, एतलों समय आपने पड़ सिद्ध छिये, अने जेतलों समाई मैत्री थाकी जीव मात्रना कल्यान नी भावना सेवियें एकलो समाई आपने पण अरिहन्त चीछी ए ओहो ओहो कितली मुट्टी वाद थे गए आतों प्रांते सिद्धत्व मेडव्वानी आ यात्राना मार्गी जे कैं थाय इमा सहज रिते भड़ी जवो ए आनन्द ची आवो आपना अनन्द ना अमरतनी बर्खामा आपने सवने बिंजय अगे चिनेश्वर नी अगनावी रुथ काई पन कैवाई वोई तो मिच्छामी दुकडा आनो भद्रा आक्रत वो यंतु विश्वत हव विश्वनी दरेग दिशाय थी आपने सवने कल्यान कारी विचार अनन्द ने प्राक्ति थाओ अस्तु प्रणाम आपके इस वक्तव्य में से दो चीजे कोट करना चाहूंगा हम संसार में रहते हैं आपने बहुत सुन्दर बात बताई कि सुख आवे तो बाटता सीखिए अन्ने दुख आवे तो समताना घरमा रहता शीखिए आपने यूस्फुल थाई शके चे वो कोट चे अन्ने सेकेंड आपे जे कोट करें ए तो जीवन नो अल्टिमेट एम बतावी दे चे अन्ने आतमानी संब्रुद्धी बतावी दे चे आपने कहा कि रीचनेस इस नोट अर्निंग मोर और स्पेंडिंग मोर बट वें वी लिया तो मैं ये दो कोट करना चाहूंगा आपने जो आज बताए और ऐसे तो पूरे लेक्शर के अंदर बहुत सारी ऐसे कोट्स और एक्जांपल्स थे जो हमें याद रखने जैसे थे और डेफिनिटली उसके उपर चिंतन करें उससे ही हमें बहुत कुछ सेल्फ इंट्र प्रॉस्पेक्शन खुद के बारे में हो सकता है और लास्ट पॉइंट जो आपने बताया मृत्यूनी भाव यात्रा वो तो बहुत ही युनीक पॉइंट था कि जो हमारी रियालिटी है तो उसके बारे में सोचना उसके बारे में प्रिपैड रहना जब वो आए तो हमें अ आज के इस टॉक के लिए जाइन फांडेशन की और से मैं बहुत-बहुत आभार अभिव्यक्त करता हूं भारती बेन और हम आपके बहुत-बहुत धन्यवाद भी देना चाहेगी कि हमारे सभी दर्शकों को आपने इतने सुन्दर आठ आनंद मंत्र बताए इसी के साथ आभार अभिविक्त करना चाहूंगा कि आप उन्हें आपका मुल्य समय दिया मुझे मालूम है भारती बेन बहुत व्यस्त रहते हैं मिन्स उनका एक मिनिट लेना वो भी बहुत डिफिकल्ट है और एक दूसरी बात कहना चाहूंगा मैंने जब-जब उनसे बात की है एक मि बाते बताईये वह खुद के अनुबहु से बाते बताईये यानि कुछ जिसको जीते हैU वह बाते हमको बताईयी है बहुत भावagit थैन्यवाद जगत के अवी जीवू का कल्यान हों जगत के सभी जीव मित्र हैं कोई-बी हमारा वेरी नहीं इस भावना के साथ प्रार्थना अनु परमानु शिव बनी जाओ अख़्ा विश्वनु वंगल थाओ सर्वे जीवो मुक्षि जाओ खामे मी सवव जीवे सववे जीवा खमन्तु में मित्ति में सवव भूई सु वेरम मज्जनके नहीं सर्वता सव सुखी थाओ पापना कोई आचरो रागद्वेशती मुक्तबनीने समता सवसम आचरो